तो भैया सबसे पहले आप लोग इस खबर की हेडलाइन को पढ़, ठीक है। हेडलाइन में क्या लिखा हुआ है कि Suzlon Energy excluded from stage 1 additional surveillance measure framework, ठीक है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं होता क्या था। जब भी स्टॉक को आप खरीदने जाते थे, suzlon energy को जब भी खरीदने जाते थे, तो भाई एक पॉपअप निकल करके आता था जो कहता था कि stock is under stage 1 additional surveillance measure, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ। अब देखो, स्टेज 1 एडिशनल सर्वेलेंस मेजर जो होता है, ASM का जो मेजर होता है, वो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है अपने जो इंडियन स्टॉक एक्सचेंज है उसके द्वारा यूज़ होता है। एंड ये क्यों होता है? अनयूजुअल प्राइस मोमेंट्स को कंट्रोल करने के लिए, या फिर स्टॉक की जो ज़्यादा वॉलेटिलिटी होती है किसी स्टॉक में उसको कंट्रोल करने के लिए होता है, है ना। और जब इसमें स्टॉक होता है ना, तो इन्वेस्टर्स को क्या 100% मार्जिन का यूटिलाइज करना पड़ता है उसमें पैसे या फिर स्टॉक खरीदने के लिए। अब देखो, suzlon energy को उसमें से निकाल दिया गया है, है ना। एंड ये अच्छी न्यूज़ है कि बुरी न्यूज़ है, तो मैं आप लोगों को सही बात बताऊं तो ये दोनों ही नहीं है, लेकिन मार्केट इसको पॉजिटिव लेगा, है ना। एंड इसी चीज़ के चलते आपने शुक्रवार को देखा होगा कि मार्केट में हुआ क्या। शुक्रवार को suzlon energy 3.06% ऊपर था, ठीक है। अब ये स्टॉक मैं आप लोगों को बहुत टाइम से बोलते हुआ आ रहा हूँ एंड बहुत टाइम तक और बोलता हुआ रहूँगा कि अगले अराउंड 10 साल तक suzlon energy का टाइम होने वाला है। suzlon energy जितना नीचे गिरा था उतना ही ऊपर भागने वाला है, ठीक है। तो ये जो आपको ग्रोथ दिख रही है कुछ भी नहीं है। सही बात मैं आप लोगों को बताऊं कि मैक्सिमम आप इसका देखोगे ना तो ये, तो ज़रा सा देखिए suzlon energy का जो ग्राफ है ये एक्चुअली मैक्सिमम का आप यहाँ से हटाइए, यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। suzlon energy का 12 मंथ का चार्ट है, 12 महीने का। तो 2008 में इसने 2096 इसका ऑल टाइम हाई बनाया, ठीक है। एंड अभी आप देखेंगे इसकी जो ग्रोथ स्टार्ट हुई है कुछ भी नहीं है, है ना। 83.42 का मात्र स्टॉक है एंड 2000 तक जाने की कैपेसिटी रखता है, यानी कि आपके अराउंड 25 से 30%, 300% टाइम्स ये प्रॉफिट देगा, सॉरी 3000 टाइम्स, ठीक है। 100 तो बहुत छोटा अमाउंट है इसके लिए, ठीक है। तो ये जो स्टॉक है सुजलॉन, ये बहुत ज़्यादा कैपेसिटी रखता है, ठीक है। इसी के चलते इसके काफ़ी सारे अच्छे अच्छे इसमें न्यूज़ भी आ रखी हैं, ठीक है। अलग अलग जो इम्प्लीमेंट है वहाँ से न्यूज़ आ रहा है, ठीक है, अलग अलग न्यूज़ चैनल से। तो सेम न्यूज़ है, कोई ज़्यादा इसमें पॉजिटिव की बात है नहीं वैसे, लेकिन हाँ इसी चीज़ के चलते मार्केट में क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है, तो भाई मार्केट में वॉलेटिलिटी suzlon energy में अब बढ़ेगी, ठीक है। एंड suzlon energy में चूंकि वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, स्टॉक अब और ज़्यादा वॉलेटाइल रहेगा, पॉजिटिव जाएगा, ठीक है। एंड पॉजिटिव तो सुजलॉन जाएगा ही जाएगा, चाहे आप कुछ भी कर लो, ठीक है। किसी भी तरीके की ये बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन हाँ इसका पूरा पूरा एनालिसिस मैंने आप लोगों को करके बता दिया।